हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि किस तरीके से हम लोग Speech writing लिख सकते हैं। राइटिंग स्किल में आज हम लोगों का नेक्स्ट टॉपिक है Speech writing. तो Speech writing आप लोगों को फाइव मार्क्स का आता है बोर्ड एग्जाम में। ड्राफ्टिंग का स्पीच नाम करके क्वेश्चन आता है। और सबसे खास बात क्या है Speech writing की कि आप लोगों को कुछ पॉइंट्स दिए रहते हैं, चार या पाँच पॉइंट्स दिए रहेंगे और उन्हीं पॉइंट्स पर आप लोगों के मार्क्स रहते हैं। तो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि जो पॉइंट्स लिखा है उसी को एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक सेंटेंस बना देते हैं। जैसे created with equal social status ये लिखेंगे, क्रिएटेड के पीछे एक वर्ड लगा देंगे, फिर यहाँ फुल स्टॉप, फिर दूसरा आर के आगे एक वर्ड लगा के पूरा कॉपी करके यहाँ फुल स्टॉप, फिर कॉपी करके फुल स्टॉप, फिर कॉपी करके फुल स्टॉप, फिर कॉपी करके फुल स्टॉप। कोई बात नहीं, ठीक ठाक है। इस पर आप लोगों को डेढ़ मार्क्स मिल जाता है, समझे, ये राज की बात है। तो ऐसा ट्रिक मैंने अपने दोस्तों को बताया था, उन्होंने किया था, बोर्ड एग्ज़ाम में भी किया था। उन्होंने बोला भाई Speech writing कैसे करूँ, कल ही तो बोर्ड एग्ज़ाम है। तो मैंने उनको अपने पास बैठाया, मैंने ये ट्रिक बताई उन लोगों को और उन्होंने अप्लाई किया और रिजल्ट्स में उन लोगों को आ, मतलब वो पास हो गए, पासिंग मार्क्स से थोड़ा सा ज़्यादा मिला। तो ये सब ट्रिक्स है दोस्तों, काम करती हैं सब ट्रिक्स। मैं जब एग्ज़ाम आएंगे तो उसमें आप लोगों को एक एक ट्रिक बताऊंगा। जैसे ऑन द स्पॉट आंसर भूल गए तो क्या करें, ऑन द स्पॉट आप लोगों को फार्मूला नहीं याद आ रहा है तो क्या करें। तो ये ये चीज़ें कुछ हैं जो आप लोगों को बता दूंगा मैं एग्ज़ाम आने पर। बहुत वीडियोस का भी आना बाकी है। तो prepare a speech to be delivered by you on the occasion of International Women's Day. तो इंटरनेशनल वुमेंस डे पे हम लोगों को स्पीच डिलीवर करना है, हम लोगों को नहीं सिर्फ मुझे। तो you may consider the following points. Speech में आप लोगों को ये पॉइंट्स कंसीडर करने हैं। तो जब भी हम लोग स्पीच लिखते हैं, Speech writing लिखते समय सबसे ज़्यादा ध्यान इस बात का रखना चाहिए कि हम लोग वो स्पीच जो लिख रहे हैं वो हम लोग कहीं ना कहीं बोलने वाले हैं। सिर्फ वो लिख नहीं रहे हैं, हम लोग वो कहीं ना कहीं पे बोलेंगे। ऐसा लगना चाहिए कि मैं कहीं पे बोल रहा हूँ, मतलब दिमाग में वो स्पीच चलनी चाहिए। मैं खड़ा हूँ माइक लेके असेंबली हॉल में और उधर स्टेज पे खड़ा होके मैं ये चीज़ें बोल रहा हूँ, हाँ ये बोला मैंने, ये लिख दिया, जो बोल रहा है उधर पे वो लिखते जाने का। तो ऐसा विजुअलाइज होना चाहिए Speech writing लिखते समय। तो यहाँ पे एक सुंदर सा format है International Women's Day Speech writing का। ये format लगभग 90% लोग जानते हैं। Good morning, honorable judges, respected teachers and all my dear friends. Today I am going to deliver a speech on International Women's Day. On this precious occasion of International Women's Day, I will share my thoughts. Uh, यहाँ पे थोड़ा सा लाइन में मिस्टेक हो गया है और टाइपिंग में मिस्टेक है ये, तो मैं अभी सही करता हूँ। और वीमेन के आगे यहाँ पे अपोस्ट्रॉफी लगा के एस भी लगा देने का।
तो I will share my thoughts on, हाँ ये मैं यहाँ इस प्रीशियस ओकेशन पे मैं यहाँ से अपने थॉट्स को शेयर करूँगा और मुझे उम्मीद है कि आप सभी मेरे थॉट्स को समझेंगे, ठीक से सुनेंगे। ये आपका format है, शुरुआती format, and this format is going to provide you 1 marks. After that, you when you are going to start the speech, start from so friends as we know that. So friends, as we know that in the earlier times women were facing too much difficulty just because they were women. क्यों उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स इसलिए होती थी क्योंकि वो एक वुमेन है। In the earlier twentieth century when women go to work in the industries और factories, they were given half salary. Though men and womens were doing the same job for the same hours of time, but why the salary of womens are half of the men? ऐसा आप लोगों को क्वेश्चन भी बीच बीच में पूछते रहने का, और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क आएगा। तो टाइप राइटिंग में थोड़ी बहुत मिस्टेक्स होंगी तो आप लोग माइंड नहीं करना, क्योंकि टाइपिंग में अक्सर हो जाती है। तो पहले के ज़माने में क्या होता था, पहले के ज़माना नहीं बोल सकते, करीब यही, अ, पचास साठ सत्तर के साल की ही पहले की बात है। तो जब भी औरतें भी काम करने जाया करती थी तो उधर पे सैलरी जो रहा करती थी, अगर मे-, मेल की सैलरी हंड्रेड रुपीज़ है, हाँ पहले के टाइम पे hundred rupees were more than enough, तो वीमेंस की कितनी थी, फिफ्टी रुपीज़। क्यों भाई क्यों? जबकि औरतें और जो, अ, अ, पुरुष स्त्री जो दोनों ही समय सेम कर रहे हैं, मतलब आठ घंटे अगर दोनों काम कर रहे हैं तो फिर उसकी सैलरी कम क्यों, इसकी सैलरी ज़्यादा क्यों? और कहीं कहीं पे तो ऐसा भी होता था कि वीमेंस को ज़्यादा काम करवाया करते थे सिर्फ इसलिए कि वो वीमेंस हैं। ऐसा क्यों, इतनी ज़्यादा ब्लाइंडनेस क्यों? अ, तो we should understand that womens are also created with equal social status. आया ना पहला पॉइंट। तो पॉइंट्स जो दिए हैं उसको डायरेक्ट मत लिखो, पहले जलेबी जलेबी जैसा पूरे पॉइंट को घुमाओ और फिर लास्ट में ये लाके ठोक दो। मतलब ऐसा लिख दो कि पता ही ना चले कि उन पॉइंट्स को यूज़ भी किया है इसने। तो यहाँ पे मैंने उस पॉइंट को ठोका। They are equally capable and competent as their male counterparts, मतलब कि जितना ज़्यादा मेल सक्षम है उतना ज़्यादा फीमेल भी सक्षम है। Womens are also capable as men are, वो भी उतनी ज़्यादा कैपेबल है जितनी ज़्यादा मेल हैं। The best thing in the women is that they are emotionally strong and stable, hence they can cope with stress better than men. मतलब कि जो सबसे ज़्यादा इम्पो-, अ, इम्पॉर्टेंट चीज़ है, सबसे ज़्यादा बेस्ट चीज़ है वुमेंस के अंदर, वो ये है कि वो इमोशनली स्ट्रांग होती हैं, स्टेबल होती हैं। तो कोई भी स्ट्रेस हो वो उससे अच्छे से कोप कर पाती हैं और दूसरों को भी अच्छे से समझा पाती हैं, वो ज़्यादा इमोशनल होती हैं। वहीं मेल की बात करें तो उन्हें थोड़ा भी स्ट्रेस होता है, हो जाता है तो, अ, करोड़ों बीमारियां उसे घेर लेती हैं, बहुत ज़्यादा परेशानियां हो जाती है, अच्छे से कोप नहीं कर पाता है वो। और वुमेन को अगर हम लोग देखें तो उनके पास मल्टीटास्किंग एबिलिटीज़ भी होती है। You would have also seen that they can do many works at the same time. आप लोग को घर में भी देखती होगे कि मम्मी एक टाइम पे कई सारे काम करती हैं, जैसे खाना बनाना, कपड़े धोना, बहुत सारा काम होता है।
तो कई सारे काम वो एक ही टाइम पे कर लेती हैं, तो ये भी एक अच्छी बात है। तो यहाँ पे मैंने कई सारे पॉइंट्स को यूज़ कर लिया, तीन पॉइंट्स को मैंने एक पैराग्राफ में यूज़ कर लिया। और जो Speech writing है वो डेढ़ पेज का होना चाहिए बोर्ड एग्जाम के पेज के हिसाब से, और आपका स्कूल के पेज में अगर असाइनमेंट वाला पेज है तो एक पेज काफ़ी है। उतना बड़ा Speech writing लिखें आप और तीन से चार पैराग्राफ में लिखें। कितना? तीन से चार पैराग्राफ। मैं मार्क्स मार्किंग स्कीम अभी बताऊंगा आपको। तो हाँ, आगे बढ़ता हूँ। In the earlier time women were not allowed to go to work in office और एनी अदर थिंग। मतलब कि पहले के टाइम पे वुमेंस को ऑफिस में जाने नहीं दिया जाता था, इंडस्ट्री में जाने नहीं दिया जाता था, फैक्ट्रीज़ में जाने नहीं दिया जाता था। सिलाई हो गई, पेंटिंग हो गई, ये सब चीज़ों की कई कई घरों में परमिशन हुआ करती थी, बट बहुत ही कम टेन परसेंट लोग ऐसे थे जो अलाउ करते थे, और अलाउ करने के बाद भी कोई फ़ायदा नहीं होता था, क्योंकि मैंने बताया हाफ सैलरी मिली मिलती थी वीमेंस को। They were just forced to stay at home and do the kitchen work. उनको फोर्स किया जाता था कि आप घर में रहो, अपना घर का काम संभालो बस। But now the things have been changed. आजकल समय बदल चुका है। Nowadays womens are also competing with men. Men के साथ पूरा इक्वली वो काम कर रही हैं वीमेंस भी। So guys, women are worthy of respect, power and fame as men are. So men are, मतलब कि जिस तरीके से विमेन मेन मेल हैं रिस्पेक्ट के हकदार, पावर पावर उनके पास है, फेम उनके पास है, वैसे ही वुमेन्स भी हैं। So guys, we should remember never disrespect a women. So guys, I would like to end my speech with this quote on International Women's Day. और लास्ट में आप लोग एक क्वोट, एक शायरी, एक बढ़िया सा लाइन ज़रूर लिख दें, क्योंकि वहीं से आपका फुल मार्क्स मिलेगा स्पीच में। तो यहाँ पे मैंने एक बढ़िया सा क्वोट खोजा था, women is like a tea bag, you never know how the strong she is until she gets in hot water. मतलब आप लोग एक वुमेन को तब तक नहीं आंक सकते कि वो कितनी स्ट्रांग है जब तक एक वुमेन किसकी तरह होती है, चाय की पत्ती की तरह होती है। जिस तरीके से चाय की पत्ती को हम लोग नहीं समझ सकते वो कितनी ताकतवर है जब तक उसको गर्म पानी में ना भेजें। गर्म पानी में भेजते ही वो पूरे पानी का सिचुएशन बदल देती है, कलर बदल देती है। उसी तरीके से वीमेंस भी होती हैं, जब उसके सामने डिफ़िकल्टीज आती हैं तो वो डिफ़िकल्टीज़ का डट के सामना करती हैं, उन डिफ़िकल्टीज़ को ओवरकम कर देती हैं। तो हम किसी भी वुमेन की शक्ति को आंक नहीं सकते। So friends, thanks for listening me very carefully and understanding my thoughts. Thank you so much. यहाँ पे मेरी स्पीच ख़त्म होगी। लास्ट में thank you लिखना ज़रूर, थैंक यू लिखना ना भूलें, ज़रूर लिखें आप। अब मार्किंग स्कीम बता देता हूँ। ये जो पॉइंट्स आपके दिए गए हैं, जितने पॉइंट्स होंगे सब पे आधा आधा मार्क्स होगा, तो टोटल ढाई मार्क्स होगा पूरे पॉइंट्स पे। जो टाइटल दोगे उस पर आपका वन मार्क्स होगा, साढ़े तीन मार्क्स हो गया। अब जो लास्ट में आप लोग एक आधा क्वोट लिख देते हो उस पर वन मार्क्स मिल जाएगा आप लोगों को, वन नहीं तो हाफ मार्क्स तो मिल ही जाएगा। और फिर जो ग्रामर रहेगा आपका उस पर वन मार्क्स रहेगा। तो कितना हो गया टोटल?
Let me find out, ढाई मार्क्स हो गया आपका uh, पूरा वो, और प्लस आधा मार्क्स हो गया टाइटल का, आधा ही मार्क्स रहता है। क्वोट का हो गया आप लोगों का वन मार्क्स, ग्रामर का हो गया आप लोगों का वन मार्क्स। तो इस तरीके से आप लोगों को Speech writing में मार्क्स दिए जाते हैं। कभी-कभी आपको पॉइंट्स चार ही होंगे, तो चार का दो हो जाएगा, टाइटल का हाफ मार्क्स, शुरुआत का हाफ मार्क्स, क्वोट का हाफ मार्क्स, ग्रामर का one marks, two three four, और वन मार्क्स आपका खुद का पॉइंट्स कितना है, खुद से किस तरीके से लिखा है। तो इस तरीके से फाइव मार्क्स आपको दिए जाते हैं। तो ग्रामर सही नहीं भी है तो भी आप लोगों को फोर मार्क्स मिल सकते हैं। सही नहीं का मतलब ये भी नहीं कि वर्स्ट ग्रामर लिखो और फोर मार्क्स एक्सपेक्ट करो, ऐसा भी नहीं होने वाला है। सो क्लासेस टेस्ट में मुझे फोर मार्क्स मिले थे Speech writing में, बोर्ड में शायद फोर ही मिले बोर्ड में भी। तो इस तरीके से आप लोग भी फोर मार्क्स हासिल कर सकते हो। It is not very hard to score four marks in speech writing, but five marks लाना थोड़ा मुश्किल होता है। बट फाइव मार्क्स लाना है तो सभी बातों का ध्यान रखें, ग्रामर सही रखें, सभी पॉइंट्स इंक्लूड करें, अपने पॉइंट्स भी दें और टाइटल और एक क्वोट जरूर डाल दें। तो ये आप लोगों को फाइव मार्क्स प्रोवाइड करेगा Speech writing में। So this is the best way to score full marks in the speech writing. Speech writing हमेशा बड़े पेज जब रहें तो उधर एक पेज लिखें, बोर्ड के पेज पे डेढ़ से दो पेज लिखें। कभी-कभी जो टीचर्स नहीं पढ़ते हैं पूरा, वो लेंथ देख के मार्क्स दे देते हैं। डेढ़ पेज लिखा है ना, दे दो साढ़े तीन, और दो पेज लिखा है ना, दे दो चार। कुछ टीचर्स ऐसे भी होते हैं, तो मार्क्स ऐसे भी आप लोगों को मिल सकते हैं। तो ये था Speech writing, कैसे स्कोर करें मैंने बता दिया। नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे तो बाकी चीज़ों पर भी ध्यान देंगे, नेक्स्ट राइटिंग स्किल का टॉपिक सीखेंगे। न्यूमेरिकल भी साथ में चल रहा है तो वो भी आप लोग सीखते चलें।